आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question है आपका if 20% of A is equal to 30% of B then B is how much percent less than A. Option है 20, 25, 33.33, 12.5। तो आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि B is how much percent less than A. तो देखें क्या है क्वेश्चन में गिवन, तो 20% of A is equal to 30% of B दे रखा है आपके पास में, 30% ऑफ B, ठीक है। तो यहाँ पे भी ऑफ लगा देते हैं, तो ये क्या होगा 20 अपॉन में 100 इंटू में A is equal to 30 into में अपॉन में 100 इंटू में B, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया। तो आप इसको क्या लिख सकते हो, तो A अपॉन में 3 लिख सकते हैं, नीचे ये 3 आ गया, और B अपॉन में क्या लिख सकते हैं 2। तो देखो A की वैल्यू यदि 3 है तो B की वैल्यू क्या है 2 है। तो देखिए B कितना कम है, B कितना कम है, एक कम है, कितने से, 3 से। तो अब ये निकालते रिक्वायर्ड परसेंटेज क्या होगी, तो रिक्वायर्ड परसेंटेज तो एक लेस देन एक कम है कितने में, 3 में, इंटू में 100। तो जब इसको करेंगे क्या आएगा 100 बाई 3 परसेंटेज, और इसको हम क्या लिख सकते हैं 33.33 परसेंटेज लिख सकते हैं। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, जो लेस देन है 33.33 परसेंटेज लेस देन है बी ए से। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, option 3 is the right answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।